हेलो जी, गुड इवनिंग। मेरा नाम है मयंक और स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Financial Frontline में। सबसे पहले स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड मेंबर नहीं हूँ। जो भी इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ पर्पस इसका सिर्फ एजुकेशनल है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। मैं और मेरा चैनल आपको कभी भी किसी भी तरह के trading tips, tricks, recommendations, get rich quick schemes नहीं देना चाहते और कभी भी देंगे भी नहीं। मेरे चैनल से आपको कभी भी कोई courses, webinar, seminars, memberships, subscriptions, product promotional links नहीं मिलेंगे। हम आपको कुछ भी बेचना नहीं चाहते और किसी भी तरीके से इन्फ्लुएंस नहीं करना चाहते। हो गया ब्रीफ इंट्रोडक्शन और स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के वीडियो के साथ। Option learningseries में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कल हमने एक particular concept covered calls, covered call selling पर अपनी बातचीत को शुरू किया। हमने उसको थोड़ा समझने की कोशिश की कि एक्चुअली में ये Covered call है क्या। Covered callselling जो एक बड़ी बुनियादी बेसिक स्ट्रैटेजी है, बड़ी फेमस स्ट्रैटेजी है, दुनिया जहान की जनता इसको यूज़ करती है, उस पर कुछ मिथ्स जो मुझको पता थे वो मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की। आज का वीडियो उसी का एक्सटेंशन है। जो इन्फॉर्मेशन मैंने कल आपको दी वो आज हम अपने ब्रोकर प्लेटफॉर्म पर जा करके उसको कंफर्म करने की कोशिश करेंगे, देखने समझने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली में ये Covered call strategy क्या है, कैसे हेल्प कर सकती है, कैसे हेल्प नहीं कर सकती, इसमें क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। और ऑल इन ऑल मैं समझता हूं कि Covered call strategy से लेकर के क्या एक सेंसिबल वे आउट क्या होगा Covered call strategy को बनाने का, या Covered call ही करना हो, वो सब चीजें अपन लोग वीडियो में देखेंगे। फिलहाल बातों का कोई ज्यादा मजा नहीं, चलते हैं लाइव स्क्रीन पर और देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो ये Covered call strategy चीज क्या है, आइए चलिए स्क्रीन से ही देखते हैं। आइए हम पहुंच गए मेरे ब्रोकर प्लेटफॉर्म के ऊपर और हम इस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी के वेरियस जो पे ऑफ डायग्राम्स हैं वो हम अपने बड़े निफ्टी के फ्यूचर से ही बना करके देखेंगे। आप Covered call strategy futures में बना सकते हैं, स्टॉक्स में बना सकते हैं, आप जिसमें चाहें उसमें बना सकते हैं। इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट को समझना। इस एक्चुअल कॉन्सेप्ट के पीछे क्या मिथ चल रहे हैं, उन मिथ को एक मिनट के लिए बस्ट करना इस पर्टिकुलर वीडियो का, या आप कह सकते हैं इसका मेन इंटेंट वही है कि अगर कहीं पर कुछ पैसा लगाने की कोशिश कर रहे हैं तो हमें पता हो कि हम कर क्या रहे हैं। आइए देखते हैं क्या है। बाजार चल रहा है, निफ्टी फरवरी का फ्यूचर चल रहा है बाईस हजार नब्बे रुपए के आसपास पे। ये हमारा फरवरी का फ्यूचर है। Covered call strategy क्या बोलती है, चलिए आइए Covered call strategy बना करके ही देखते हैं कि Covered call strategy actually में बला क्या है। आइए देखते हैं। Covered call, Covered call बोला जाता है कि आप अपने इंडेक्स को या अपनी स्टॉक को एक लॉन्ग पोजीशन बना लीजिए। हमारे पास, हम निफ्टी फ्यूचर पर बात कर रहे हैं तो हम निफ्टी फ्यूचर पर एक लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे, वहां देखेंगे हमारे पास क्या है। निफ्टी फ्यूचर पर हम गए, यहाँ पर गए, ओवरनाइट, ओवरनाइट है, हमें उसमें बाय करना है। मैंने निफ्टी की एक फ्यूचर में लॉन्ग पोजीशन बना दी, मार्जिन सामने आपके पास निकल करके आ गया सवा लाख रुपए का। बिल्कुल ठीक है जी। Covered call क्या बोलता है कि आप फ्यूचर या इंडेक्स को लॉन्ग कर दो, सामने out of the money call को सेल कर दो, no problem. Out of the money क्या होगा, बाईस हजार पर बाजार है तो इसकी आउट ऑफ the money क्या होगी, एक मिनट के लिए मान लेते हैं बाईस पांच सौ, इसकी एक आउट ऑफ the money होगी। तो निफ्टी की हम क्या करेंगे, निफ्टी की बाईस पाँच सौ की फरवरी की कॉल को, out of the money call को हम राइट कर देंगे और ये हमारे पास टोटल मार्जिन लगेगा करीब करीब एक लाख तिरतालीस हजार रुपए। इसको हम करेंगे एनालाइज। एनालाइज से मतलब हम इसके पे ऑफ डायग्राम पर जाएंगे और पे ऑफ डायग्राम हमको कैसा दिखता है वो हम देखने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, ये आपके पास एक Covered call का पे ऑफ डायग्राम बन गया सामने। हम यहां पर भी अपनी इंफॉर्मेशन देखेंगे और चार्ट को भी देखेंगे। चार्ट आपके सामने है कि बाजार अगर ऊपर रहता है, बाजार आज हम बाईस हजार पर हैं, बाईस हजार सौ पर, एक्सपायरी तक अगर बाजार बाईस हजार सौ और उसके ऊपर रहता है, बात को समझिए, तो हमको कभी भी इसमें कोई लॉस की सिचुएशन नहीं है। Covered call हमारे लिए बहुत बेहतर स्ट्रेटजी है। आपने आज माल खरीद लिया, बाजार ऊपर चला गया तो आपको फ्यूचर में प्रॉफिट आ जाएगा। और ऑल इन ऑल जो कॉल की सिचुएशन है, आपने पाँच सौ पॉइंट दूर की कॉल बेच रखी है, बाजार अगर पाँच सौ पॉइंट के अंदर में रह गया तो कॉल का भी सारे के सारे साठ सत्तर पॉइंट जो बहत्तर तिहत्तर पॉइंट आपको दिख रहे हैं, आप ये भी कमा लेंगे। अगर ये इंफॉर्मेशन आपको लग रहा है कि मैंने जल्दी बोल दी तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कल वाला वीडियो देख लीजिएगा। पर all in all cover cost, covered call strategy यही होती है कि आप फ्यूचर को बाय करते हो और out of the money, at the money, in the money जो आपको अच्छा लगता है वो आप एक ऑप्शन को, calloption को राइट कर देते हो। ये आपके सामने हो गया। फ्यूचर को खरीदा, out of the money call को मैंने राइट कर दिया, सेल कर दिया, ये प्रपोर्शन बन गया, ये पे ऑफ बन गया। ऊपर बाजार जितना मर्जी जाए आपको प्रॉफिट, बाजार अगर नीचे निकलने की तरफ गया तो आप देख लो आपको मैक्सिमम प्रॉफिट दिखाई दे रहा है यहाँ पर चौबीस हजार एक सौ अट्ठावन रुपए और मैक्सिमम लॉस, मैक्सिमम लॉस का कोई अंत नहीं है, बाजार जितना नीचे जाएगा उतना आपको लॉस लगेगा। ये Covered call स्ट्रेटेजी है, सीधी सीधी बात है, इसमें नीचे आपका रिस्क कवर नहीं होता है। Covered call को किस कॉन्सेप्ट पर बेचा जाता है, इस पर कि जो आपने ये वो सामने से क्या कहा जाएगा कि ये स्ट्रेटजी अगर फर्ज करो बाजार बाईस हजार पर आप बाईस हजार सौ पर अगर आपने बाजार बेचा है, अब शॉर्ट करा हुआ है आपने और बाजार यहां से नीचे निकला तो पक्की बात है आपको फ्यूचर में तो लॉस आएगा, वो लॉस आप बर्दाश्त कर लेना। जो आपको ये तिहत्तर पॉइंट का प्रॉफिट होगा, ये तिहत्तर पॉइंट के प्रॉफिट के बेसिस के ऊपर आप अपने स्टॉक में अपनी पोजीशन को ऐड करते चले जाना। ये बुनियादी Covered call स्ट्रेटेजी है। अभी मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, ये पे ऑफ को देख लो सामने, आप यहां तक पहुंच गए। कल मैंने आपको ये बताने की कोशिश की कि ये जो Covered call स्ट्रेटेजी है जिसको आप बड़ी बुनियादी बेसिक सेफेस्ट स्ट्रेटजी मान करके चलते हो दुनिया की, ये कहीं पर ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक नेकेड पुट राइटिंग है। आपने कुछ नहीं करा, आपने एक पुट को उठाया और पुट को उठा करके आपने राइट कर दिया। अब मैं आपको सिर्फ एक मिनट लगा करके ये दिखा दूंगा कि पे ऑफ डायग्राम आपके सामने पे ऑफ डायग्राम है। लो इसको हटाओ, यहां पर आओ, वापस इस स्क्रीन को क्लियर कर दो और अब आ जाओ यहां पे निफ्टी की बाईस पांच सौ की इन the money. आप कोई भी किस कोई भी पुट पर आ जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मैं आपको पुट के डायग्राम बना बना करके दिखा दूंगा और आप देख लोगे। आप पुट को राइट करोगे आपका मार्जिन लगेगा एक लाख पैंतालीस हजार रुपए, बिल्कुल ठीक, इंपॉर्टेंट। अभी मार्जिन पर बात नहीं हो रही, अभी सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस पर बात हो रही है। आप देख लो सामने प्रॉफिट और लॉस के पे ऑफ को देख लो कि बाजार जितना ऊपर, बाजार आपके, आपने पुट को राइट किया हुआ है। पुट को राइट करने का सीधा सीधा मतलब वही होता है कि अगर आप पुट को राइट करके चल रहे हो तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि बाजार जो है वो ऊपर जाएगा, नीचे नहीं गिरेगा, तभी तो आप पुट को राइट कर रहे हो अपनी तरफ से। ठीक है जी, ये देखो प्रॉफिट चौबीस हजार फला रुपए, क्योंकि आपने पुट को राइट करा हुआ है, और नीचे आपका जो लॉस, वो लॉस आपका अनलिमिटेड। अभी फिलहाल के लिए ये पिछले पांच मिनट में मैंने एक्सरसाइज करी आपको ये बताने के लिए, ये अपना पॉइंट सिर्फ प्रूव करने के लिए एक्सरसाइज करी कि जो आपकी Covered call स्ट्रैटेजी है वो Covered call कहीं से कोई कवर्ड नहीं है भैया, वो आपकी सिर्फ एक नेकेड पुट राइट है। आपने पुट को उठाया और आपने पुट को सेल कर दिया, इससे ज्यादा कुछ नहीं। बल्कि पुरानी वाली सिचुएशन में तो फिर भी आपको दो, दो ट्रेड खड़े करने पड़ रहे हैं, पहले फ्यूचर को लॉन्ग करते हो और उसके बाद आउट ऑफ the money या जो भी जा करके आप उसको वहां पर कॉल को सेल करते हो। तो यहां कुछ नहीं करना था। अगर आप Covered call के चक्कर में इतना ही फंस चुके हो और आपको लगता है कि यही दुनिया की सबसे बेहतरीन स्ट्रेटजी और बात मानने को तैयार नहीं हो, तो भैया पुट को भी अगर आप राइट कर दोगे ना तो आपके सामने ये सेम पे ऑफ के डायग्राम बन करके आ जाएंगे। अब अपन लोग अपने इस डिस्कशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और एक मिनट के लिए बुनियादी इंफॉर्मेशन पर जाने की कोशिश करते हैं। भैया ये covered call write, covered call writer जो होता है उसके दिमाग में एक्चुअली में चलता क्या उसके दिमाग में Covered call राइटर के, वो पहले अपनी एक कैश मार्केट में या फ्यूचर मार्केट में अपनी एक होल्डिंग खड़ी करता है और होल्डिंग खड़ी करने के बाद वो सामने से आउट ऑफ the money ये कॉल को सेल कर देता है। ये जो बुनियादी कंसेप्ट है, इसमें वो चाहता क्या है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, उसके दिमाग में चल रहा है कि बाजार बहुत तेजी से ऊपर जाए या ना जाए, थोड़ा थोड़ा भी बाजार ऊपर जाए तो कम से कम मेरे को क्या होगा कि मेरी जो फ्यूचर में या जो मेरी होल्डिंग में पोजीशन है वो मुझको कुछ प्रॉफिट दे देगी, और साथ का साथ जो मैंने कॉल ऊपर दस परसेंट, पांच परसेंट, सात परसेंट, जितने परसेंट भी ऊपर मैंने कॉल को राइट कर रखा है ना, वो मैं प्रीमियम जो है वो प्रीमियम खा लूंगा। जो Covered call राइटर है उसके मन में ये चलता है, वो एक चीज कभी भी एक्सपेक्ट नहीं करता, और वो एक्सपेक्टेशन ये होती है कि बाजार बहुत तेजी से नीचे गिरे, ये उसके दिमाग में कभी भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इधर तो वो अपनी एक होल्डिंग प्लस करके बैठा है ना, लॉन्ग बना करके बैठा है, चाहे इंडेक्स हो चाहे कैश मार्केट हो। तो जो एक आदमी सवा लाख रुपया या फला लाख रुपया लगा करके अपनी पोजीशन को लॉन्ग करके बैठा है, वो तो कभी भी एक्सपेक्ट नहीं करेगा कि बाजार तेजी से नीचे गिरे। तो ये तो पक्का है कि Covered call राइटर जो होता है ना, उसके दिमाग में सब कुछ चल रहा होगा, पर बाजार तेजी से नीचे गिर जाए ये नहीं चल रहा होगा, क्योंकि उसको ये मालूम है सामने से कि बाईस हजार के ऊपर मैंने, बाईस हजार सौ के ऊपर मैंने बाजार को खरीदा है और मैंने जो बाईस हजार पांच सौ की कॉल बेची है वहां पर मुझे सौ रुपए मिले हुए हैं सिर्फ। तो मुझे ये तो पता है कि जो मेरा ब्रेक इवन है वो ब्रेक इवन मेरा सिर्फ सौ पॉइंट का ही है कि बाईस हजार सौ पर आज बाजार है और मेरे पास सिर्फ सौ पॉइंट है अपने आप को बचाने के लिए। जैसे ही बाजार बाईस हजार से नीचे गिरेगा मुझे हर पॉइंट के साथ पचास रुपए का लॉस है। वो अभी हमने डायग्राम्स में सामने में देख लिया कि भैया जो Covered call writing का अभी तो मैंने हटा दिया, चलिए एक बार दोबारा लगाते हैं। ये डिस्कशन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि Covered call writing से रिलेटेड जो बाजार में मिथ हैं और इन एनी केस अगर आप कभी अपने जीवन में भी Covered call writing के चक्कर में हो रहे हैं तो कम से कम आपको पता हो कि आप कर क्या रहे हैं।
ठीक है जी, ये हो रहा है भैया, आपने क्या करा, आपने ये बनाई पोजीशन, लो देखो ये था, फ्यूचर को लॉन्ग करा, आउट ऑफ द मनी जाकर के आपने एक कॉल को शॉर्ट कर दिया और कॉल को शॉर्ट करने के बाद आपका कुछ ये वो वापस मैं पे ऑफ पर पहुंच गया, ये प्रॉफिट ऊपर सब सब सामने दिख गया, मार्जिन भी देख लिए हमने, प्रॉफिट भी देख लिया कि बाजार ऊपर रहा तो अपने को प्रॉफिट आएगा, और बाजार अगर तेजी से नीचे की तरफ सरका तो नीचे आप अनलिमिटेड लॉस के ऊपर बैठे हो। बाजार जितना तेजी से नीचे जाएगा ना, आपके पास जो कुशन है ना, आपके पास सिर्फ जो कुशन है ना वो उतना ही कुशन है जितने रुपए का प्रीमियम आपने कैप्चर करा है। बस ये बात याद रखना, एक चीज। आओ दूसरी चीज भी क्लियर करते हैं इसमें हम। आप क्या करते हो इस पे, आप फ्यूचर को लॉन्ग करते हो, पर फ्यूचर को लॉन्ग करने के साथ आप out of the money call को सेल नहीं करते हो। आप क्या करते हो, आप एटीएम कॉल को सेल कर देते हो। जो मैंने कल आपसे बात करी, एटीएम कॉल को सेल करने से क्या होगा, मार्जिन ज्यादा डिस्कशन नहीं है, वो डेढ़ लाख के आसपास का मार्जिन है, इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट को समझना। ये देखो होगा क्या उसमें कि आपका ना प्रॉफिट और कम हो गया, लॉस अनलिमिटेड ही रहेगा हर कंडीशन में, पर आपकी प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि होगा क्या कि आपका ब्रेक इवन नीचे की तरफ सरक गया। कैसे सरका? आपने जब एटीएम कॉल को सेल करा तो आपको 276 पॉइंट मिल गए, तो अब आपने क्या करना है, आपने 22,090 में से 276 पॉइंट का नीचे आपके पास क्वेश्चन है। ये हुआ जी कि आपका ब्रेक इवन जो है वो ब्रेक इवन नीचे की तरफ सरक गया। और चलो ये जितना आप एट द मनी और इन द मनी आते जाओगे ना, उतनी ही ये स्ट्रेटेजी जो है वो कंजर्वेटिव होती जाएगी, वो आप अभी देख लेना सामने। मैं आज इस वीडियो के अंदर कोशिश करूंगा कि Covered call के जितने मेरे पास जो इंफॉर्मेशन आपको देने के लिए है ना, वो सारे के सारे इंफॉर्मेशन आपको देकर के सब कुछ बस्ट बूस्ट करके Covered call का पूरा पोस्टमार्टम करके आपके सामने रख दूंगा भैया। अब मैंने क्या करा, फ्यूचर को लॉन्ग करा और फ्यूचर को लॉन्ग करके मैंने इन द मनी कॉल को राइट कर दिया। आमतौर पर आपने लोगों से सुना होगा कि out of the money, out of the money बेचो, कि 22,000 का फ्यूचर है, 22,000 के फ्यूचर को खरीद के बाईस पांच सौ बेच दे, 23,000 बेच दे। ये कॉन्सेप्ट भी समझना जरूरी है कि अगर आप आउट ऑफ द मनी बेचोगे तो आपको थोड़ा प्रीमियम मिलेगा, थोड़ा प्रीमियम मिलेगा तो मतलब थोड़ा इंश्योरेंस मिलेगा, थोड़ा इंश्योरेंस का मतलब है कि 100 पॉइंट लेकर आओगे तो नीचे सिर्फ 100 पॉइंट का ही क्वेश्चन है। एटीएम को, एटीएम को बेचोगे तो 250 पॉइंट का क्वेश्चन है और इन द मनी को बेचोगे तो 650 पॉइंट का क्वेश्चन है। इसका भी चार्ट देख लो। आओ ये कहना चाहता हूं, कुछ चार्ट वैसे ही बनेगा आपके सामने है। लॉस हमेशा अनलिमिटेड रहने वाला नीचे की तरफ, और कुछ नहीं है। लॉस हमेशा नीचे की तरफ अनलिमिटेड है, प्रॉफिट बहुत कम हो जाएगा। क्यों, क्यों बहुत कम हो जाएगा? क्योंकि इन द मनी चलेगा आप। अब आप कह रहे हो कि बाजार इक्कीस पांच सौ से नीचे नहीं है। पहली सिचुएशन में आपने कहा, आपने Covered call वहां पर ऊपर Covered call बेची बाईस पांच सौ, आपने कहा बाईस पांच सौ से नीचे नहीं है बाजार। दूसरी सिचुएशन में कहा कि एटीएम से नीचे नहीं है, यहां पर आपने कहा कि इक्कीस पांच सौ से नीचे नहीं है। आपकी प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी बहुत बढ़िया तरीके से बढ़ जाएगी, पर लॉस फिर भी अनलिमिटेड रहना चाहता है। अभी मैं आपको ये तीनों के तीनों डायग्राम्स इसलिए मैंने आपको बना करके दिखाए कि आप जो मर्जी कॉल को राइट कर लो, फ्यूचर को लॉन्ग करके, पोजीशन आपकी नीचे की तरफ ओपन ही है और नेकेड ही है। बाजार नीचे गिरेगा तो बर्तन बिकेंगे ही बिकेंगे। आज आप Covered call खरीद लो और मेरे को सिर्फ इस बात का आश्वासन दे दो कि क्या आपको ये गारंटी है कि कल सुबह 500 पॉइंट बाजार नीचे नहीं खुल रहा। याद रखना 500 पॉइंट अगर बाजार नीचे की तरफ खुला तो पहले तो आपके फ्यूचर पे आपको सीधा सीधा 500 पॉइंट का लॉस है, 25,000 पे आपका फ्यूचर आपको माइनस दिखाएगा सुबह उठ करके, पहली चीज। दूसरा, जितने रुपए का आपने कॉल का प्रीमियम ऊपर से कैप्चर कर रखा होगा कॉल को राइट करके, सिर्फ उतना ही कुशन है आपके पास, याद रखना। खैर इंफॉर्मेशन मेरी आदत है, मैं एक्साइटेड होकर के कभी-कभी तेजी से बोल देता हूं, पर आगे पीछे करके सुन लो वीडियो को, कैसे मर्जी करके सुन लो, पर इस चीज को डाइजेस्ट करने की शुरुआत में लो कि जो Covered call राइट कर रहे हो या करने के बारे में विचार कर रहे हो या किसी ऐसी दुनिया में घूम रहे हो कि और आगे पोर्टफोलियो बनाओगे, पोर्टफोलियो बना करके कैश के अंदर में इतने स्टॉक्स इकट्ठे कर लोगे, फिर उसके बाद ऊपर से कॉल बेचनी शुरू कर दोगे, रेंटल इनकम बनानी शुरू कर दोगे, तो भैया ये आप एक ड्रीम में हो। इस ड्रीम से उठ करके बैठो, फालतू के यूट्यूब वीडियोस को देख करके उनके ऊपर अंधा विश्वास करना बंद करो, अपनी नॉलेज को एनहांस करना शुरू करो। पहला मैंने आपको यह बताने की कोशिश की कि जिस मर्जी ऑप्शन को आप राइट कर लो, आउट ऑफ द मनी कर लो, इन द मनी कर लो, एटीएम कर लो, आपका लॉस अनलिमिटेड होने वाला है, पहली बात। अब आ जाओ और आगे। अब मैं आपको, अब हम सेम चीज समझने की कोशिश करेंगे कि अगर हम पुटे जो कह रहे हैं, मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहता हूं कि जो Covered call राइट है ना, बराबर है put selling, naked put selling. लो कैसे, बाजार चल रहा है 22,000 पे, इन द मनी पुट को मैं राइट करके दिखाऊंगा आपको। ये इन द मनी पुट है 900 पॉइंट की, लो जी राइट करो, मार्जिन लगेगा आपका सवा लाख रुपए। फोटो देख लो जी इसकी, ये आपके सामने सेम फोटो है, नीचे की तरफ लॉस अनलिमिटेड है, ऊपर की तरफ 45,000 है, सक्सेस की प्रोबेबिलिटी 51% है। यहां पर ये वही कहना, देखो जो पुट का राइटर होता है ना, जो Covered call जो बनाता है उसके मन में भी यही चलता है कि बाजार नीचे नहीं गिरेगा। जो पुट का राइटर होता है ना, उसके भी मन में यही चलता है कि बाजार नीचे नहीं गिरेगा। बाजार नीचे अगर गिरता है तो उसको हर पॉइंट के साथ लॉस आता है। देख लो ब्रेक इवन उसका बाईस हजार चौरासी पर है, इतने पर जितने पर बाजार आज बैठा है ना, इतने पर ही उसका ब्रेक इवन पॉइंट है। बाजार कल सुबह नीचे गिरना शुरू हो गया तो हर पॉइंट के साथ उसका लॉस आना, ये बात याद रखना, याद रखना ये बात। क्यों? आपके सामने है, उसको 900 पॉइंट मिले हुए हैं, सिर्फ सिर्फ उसको 900 पॉइंट मिले हुए हैं और बाजार 22,090 पे है। 22,090 के ऊपर 915 पॉइंट ऐड करके आप निकालो तो, तो ब्रेक इवन देख लो बाईस हजार चौरासी, बाईस हजार नब्बे पर बाजार है और बाईस हजार चौरासी ये देख रहे हो, जैसे ही बाजार बाईस हजार चौरासी से नीचे जाएगा उसका लॉस आना शुरू हो जाएगा, पहली बात। पर अभी मैं आपको सिर्फ ये कहना चाहता हूं, दोनों तरीके से प्रूफ करना चाहता हूं। अभी मैंने क्या करा, अभी मैंने इन द मनी पुट को शॉर्ट किया, ठीक है। आपके ध्यान में हो सकता है भाई एक काम करके देखते हैं, अगर मैं निफ्टी की बाईस हजार की पुट को मैं एटीएम पुट को शॉर्ट करूं तो क्या कुछ फर्क पड़ेगा? मेरे को पॉइंट मिलेंगे कितने भैया? एक सौ नब्बे पॉइंट मिलेंगे। चार्ट देख लो, मार्जिन लगेगा एक लाख बीस हजार रुपए। चार्ट देखते हैं, सेम चार्ट। बाजार जब तक बाजार इक्कीस हजार आठ सौ दस के ऊपर रहेगा, वापस सेम थॉट चल रहा है दोनों के दिमाग में। बाजार जो Covered call राइटर है उसके भी दिमाग में वही चल रहा है बाजार नहीं गिरना चाहिए, और पुट राइटर के भी दिमाग में वही चल रहा है कि बाजार नहीं गिरना चाहिए। बाजार गिरेगा, इक्कीस आठ सौ दस के नीचे बाजार गया तो नीचे सब कुछ ओपन है, बर्तन बिक जाएंगे, याद रखना। पॉइंट कैप्चर होंगे एक सौ नब्बे, प्रॉफिट मिलेगा आपको पिचानवे सौ रुपए और लॉस अनलिमिटेड है, प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी सत्तर प्रतिशत है। आप कहते हो चलो ये बात भी थोड़ी बहुत मुझे थोड़ी बहुत समझ आई, ज्यादा समझ नहीं आई। और चलो क्या हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि हम out of the money put को राइट कर दें? देख लीजिए, पॉइंट मिलेंगे साठ, साठ है, राइट कर रहा हूं, आउट ऑफ the money जा रहा हूं, मार्जिन लगेगा पिचानवे हजार रुपए। पे ऑफ का डायग्राम देखूंगा। अभी सिर्फ ये एक्सरसाइज हो रही है आपको हर तरीके से ये समझाने की कि भैया पे ऑफ का डायग्राम सेम है, याद रखना। प्रॉफिट होगा तीन हजार का, लॉस होगा अनलिमिटेड, ब्रेक इवन होगा इक्कीस चार सौ इकतालीस। आप बैठे हो कितने पे? बाईस हजार सौ पे। ये लो, अब आपके लिए एक और चीज सामने आने वाली है, वो भी देख लो। बाईस हजार नब्बे पे बैठे हो, ब्रेक इवन है इक्कीस हजार चार सौ इकतालीस, छह सौ पचास पॉइंट तक आप सेफ बैठे हो। छह सौ पचास पॉइंट क्यों आप छह सौ पचास पॉइंट सेफ बैठे हो कि बाजार कल उठ करके अगर आपको ट्रैप करने की कोशिश भी करे तो आप सिर्फ साढ़े छह सौ पॉइंट तक सेफ हो। जैसे ही बाजार साढ़े छह सौ पॉइंट से नीचे निकलेगा आप अपना पर पॉइंट के हिसाब से पचास रुपए का लॉस गिनना शुरू कर देना मेरे भैया। ये चीज मैंने आपको ये बताने की कोशिश की भैया कि आप जो मर्जी परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगा लो, आप अगर Covered call राइटर हो वहां पर आप आउट ऑफ the money बेच लो, इन द मनी बेच लो, एट the money बेच लो या इन the money बेच लो, आपकी पोजीशन वहां पर नीचे की तरफ में नेकेड होती है। पहली चीज, नीचे की तरफ पोजीशन खुली होती है, बाजार नीचे की तरफ टूटेगा तो आपको हर पॉइंट के साथ लॉस आएगा। ये मैंने आपको Covered call के तरीके से बताने की कोशिश की। फिर मैं आ गया नेकेड पुट की तरफ और यहां पर मैंने आपको तरह तरह की पुटें राइट करके दिखाई। पहले मैंने आपको in the money put write करके दिखाई बाईस पांच सौ, फिर मैंने आपको एटीएम पुट राइट करके दिखाई इक्कीस पांच सौ, और फिर मैंने उसको एटीएम, माफ कीजिएगा, एटीएम पुट करके दिखाई बाईस हजार, और फिर मैंने out of the money put write करके दिखाई इक्कीस पांच सौ। अब ये तो मैंने आपको अपनी तरफ से डेटा एनालाइज करके दिखा दिया भैया कि जो Covered call राइट होती है वो बराबर होती है माइनस पुट, बराबर है पुट को राइट कर दो, नेकेड पुट को राइट कर दो तो आपकी वो Covered call बन जाएगी। इसके अंदर कुछ नहीं, ये सब सब मैथमेटिकल था, ये करके दिखा दिया। अब आगे चलते हैं, एक चीज और मैं आपको अपनी तरफ से सम-, कोशिश करता हूं बताने की, वो आप देख लीजिएगा, वो आपको कितनी समझ आती है। थॉट समझिए, थॉट के ऊपर सारा गेम है। Covered call राइटर कह रहा है कि बाजार जो है वो नीचे नहीं गिरेगा, बाजार ऊपर चलेगा।
ऊपर चलेगा, मतलब उ-, उसको बाजार में मंदी पे लॉस आना है। फेयर है, यही बोल रहा है ना Covered call राइटर, मंदी आएगी तो लॉस आ जाएगा उसको। अब अगर आपको यही मंदी आ जाएगी और लॉस आ जाएगा, इस सिचुएशन में काम करना है। आइए और देखते हैं क्या होगा अब यहां पर। ये देखिए, मैं आपको अब एक चीज और बताना चाह रहा हूं, इसमें बात पूरी की पूरी कंप्लीट हो जाएगी। निफ्टी चल रहा है बाईस हजार पे, ठीक है। मैं काम करूं, मैं बाईस हजार की एटीएम की पुट को राइट कर दूं, मार्जिन क्या लगा जी मेरा, एक लाख बीस हजार रुपए का मार्जिन लगा, मेरे को सामने से मिल गए एक सौ नब्बे पॉइंट के आसपास, बिल्कुल ठीक। अब यहां पर मैं क्या एक्सपेक्ट करता हूं कि बाजार इक्कीस हजार आठ सौ दस के ऊपर रहेगा, मतलब जो भी मेरे को एक सौ नब्बे पॉइंट मिलेंगे वो मैं फ्यूचर में से माइनस कर दूंगा, तो ये मेरा ब्रेक इवन आ जाएगा इक्कीस हजार आठ सौ दस, बिल्कुल ठीक है। मैंने क्या करा, मैंने एटीएम की पुट को राइट कर दिया। समझिए बात को कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। अब मैं आपको स्ट्रेटजी पर ले आया, और स्ट्रेटजी ऐसी जो Covered call का मुकाबला कर जाएगी, सच में मुकाबला कर जाएगी। सिर्फ दस मिनट आप मेरे साथ रहिए और आपको जीवन में कभी Covered call बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको अपनी तरफ से तो कंफर्म ही कर सकता हूं, बाकी अपना अपना थॉट प्रोसेस है, जैसे करना हो कर लो। एक्चुअली में क्या हो रहा है, जो Covered call राइटर है वो ये स्ट्रेटजी, मैं कहूं कि चलो वो कैश होल्डिंग पे स्ट्रेटजी नहीं बनाता, क्योंकि कैश होल्डिंग में तो दस एक लाख रुपए तक की इन्वेस्टमेंट लग जाएगी। वो ये स्ट्रेटजी फ्यूचर में बनाता है, फर्ज कर लो फ्यूचर में बनाता है तो उस भाई का कितना पैसा लगता है, डेढ़ लाख रुपया। फ्यूचर को खरीदता है फिर कॉल को राइट करता है तो मोटा मोटा डेढ़ लाख रुपया लगता है। अब मैं आपको अपनी तरफ से मेरा थॉट क्या कहता है वो बताने की कोशिश कर रहा हूं। और वो डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए लगा करके भी तो नेकेड पुट को राइट ही करता है ना, जो हमने अभी अपनी तरफ से एक एनालिसिस करके समझने की कोशिश की कि डेढ़ लाख रुपए लगा रहा है और नेकेड पुट को राइट कर रहा है। ओके, मैं क्या कहना चाहता हूं वो सुनो। नेकेड पुट को राइट कर दो, बाईस हजार की पुट को राइट कर दो, मार्जिन दिख रहा है, जो मार्जिन था उसका मार्जिन के पेज पे चले जाते हैं, एक लाख बीस हजार मार्जिन है और ये उसका पे ऑफ का डायग्राम है। ये पे ऑफ का प्रॉफिट लॉस छोड़ दो, ये पे ऑफ का डायग्राम है। अभी हमने क्या करा, बाईस हजार की मैंने नेकेड पुट को राइट कर दिया। पर मैं कहता हूं क्या मैं नेकेड पुट को राइट करके कुछ ऐसा कर सकता हूं कि मेरी जो पुट है वो नेकेड पुट राइट ना हो, किसी तरीके से मैं उसको कवर कर दूं, और अगर बाजार बहुत ज्यादा तेजी से नीचे भी निकले, बहुत ज्यादा तेजी से नीचे भी निकले तो मेरे को कोई आफत ना आए। यहां पर तो यह है ना कि बाजार बहुत ज्यादा तेजी से निकला तो बर्तन बिकने हैं, अनलिमिटेड लॉस है। इक्कीस आठ सौ दस के नीचे तो हर पॉइंट के साथ पचास रुपए का लॉस है। और इस पूरी दुनिया में आपको कोई ये कंफर्म करके नहीं दे सकता कि कल सुबह बाजार पांच सौ पॉइंट ऊपर है या बाजार पांच सौ पॉइंट नीचे है। यह बात है सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप नीचे की तरफ अपनी पोजीशन को ओपन नेकेड खोले बैठे हो, आपने नेकेड पुट को शॉर्ट करा हुआ है। अब आप इस पे करो क्या, वो सुनो। मैं क्या करूंगा, बाईस हजार की मैंने पुट को शॉर्ट करा हुआ है, इक्कीस नौ सौ की पुट को ले लो, ऐड कर दो, मार्जिन देख लो, पच्चीस हजार रुपए मार्जिन लगेगा। पे ऑफ का डायग्राम देख लो, ये पे ऑफ का डायग्राम होगा। जो नीचे की तरफ आपकी एक पुट की ओपन पुट की पोजीशन जो आपने ओपन कर रखी थी, वो जो नेकेड थी, अनलिमिटेड लॉस था, वो लॉस कंट्रोल हो जाएगा, ये आपके सामने आ जाएगा। लॉस आपको इकतीस सौ रुपये दिखेगा, प्रॉफिट आपको उन्नीस सौ रुपये दिखेगा, प्रोबेबिलिटी आपको साठ परसेंट दिखेगी। अब आपने एक्चुअली में करा क्या, मैं आपको वो बताने की कोशिश कर रहा हूं, आप बड़ी तसल्ली से ध्यान से बात सुनिएगा। आपने एटीएम की पुट को शॉर्ट कर दिया, बाईस हजार पर आपने शॉर्ट कर दिया। शॉर्ट करने तक आपका बायस और कॉल राइटर का जो बायस है ना, Covered call राइटर का, दोनों का बायस सेम है जब तक आपने शॉर्ट कर रखा है बाईस हजार पे, बिल्कुल ठीक है। अगर आप अपनी पुट को बाईस हजार पर ही शॉर्ट कर देते हो और नीचे कुछ नहीं करते, तो आप मान लो कि आपकी पोजीशन और Covered call राइटर की पोजीशन दोनों पोजीशन सेम है, नाम अलग अलग है, मार्जिन अलग अलग हैं, लेग्स अलग अलग हैं। उसके बाद उसने तो दो लेग्स बनाई हैं, आपने तो सेम काम एक लेग में करके दिखा दिया, मार्जिन भी सेम, प्रॉफिट एंड लॉस भी सेम, सारी बातें सेम, दोनों का थॉट प्रोसेस भी सेम। पर अब आप खेल क्या कर सकते थे, वो खेल सुनिए। आप जो बाईस हजार की पुट को राइट कर रहे हो ना, बाईस हजार की पुट से उठ करके सिर्फ सौ पॉइंट या पचास पॉइंट या जैसे मैंने यहां पर सौ point out of the money जा करके जो आपने बाईस हजार की पुट को राइट करा था, आप सिर्फ सौ पॉइंट और या पचास पॉइंट और जितना आपका रिस्क एपेटाइट हो, सिर्फ उतना आउट ऑफ the money जाकर के पुट को खरीद लो। वो पुट आप क्यों खरीद रहे हो? वो इसलिए खरीद रहे हो कि गलती से अगर बाजार कल पांच सौ पॉइंट, सात सौ पॉइंट, हजार पॉइंट या कितने भी पॉइंट अगर नीचे की तरफ खुल गया तो आपका नीचे की तरफ जो रिस्क है वो रिस्क कंट्रोल्ड है, वो रिस्क पे कैपिंग लगा रखी है। और भगवान की दया से अगर बाजार ऊपर ही रहा, जो आप as a covered call writer या एज अ पुट राइटर यही तो एक्सपेक्ट करते हो ना कि बाजार ऊपर ही रहे, नीचे ना जाए, यही तो करते हो ना। जो Covered call का राइटर है या नेकेड पुट का राइटर है, उसके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज चलती है, यार दुनिया में कुछ भी हो जाए, बाजार ऊपर जाए, जितना मर्जी ऊपर निकल जाए, बाजार इसी जगह पर खत्म हो जाए, पर कम से कम बाजार नीचे की तरफ ना जाए। यही है ना, दोनों का परसेप्शन वही होता है, Covered call राइटर का भी और नेकेड पुट राइटर का भी। तो वहां तक तो कोई परेशानी नहीं है, पर हम उससे एक स्टेप और आगे चले गए। हमने कहा कोई बात नहीं, हम बाईस हजार की पुट को राइट करेंगे, हम नेकेड पुट के राइटर बनेंगे, पर हम उस नेकेड पुट के जो राइटर पड़ेंगे तो नीचे अपनी पोजीशन को कवर कैसे करेंगे? हम इक्कीस नौ सौ की, इक्कीस आठ सौ की, इक्कीस नौ सौ पचास की, हमें जितने रुपए का भी हम रिस्क लेने को तैयार बैठे हैं उतने रुपए की हम एक पुट खरीद लेंगे। उस पुट के खरीदने से क्या होगा, हमारा लॉस कैप हो जाएगा। बाजार अगर ऊपर ही रहा, जो हम as a covered call writer या as a put writer expect कर रहे थे कि बाजार ऊपर ही रहा, तो अगर बाजार ऊपर ही रहेगा तो हमको प्रॉफिट मिलेगा, पर हम सामने वाले को इस चीज में कैसे बीट कर देंगे वो देखिए। अब आपको मैं एक चीज दिखा देता हूं सामने से, वो आप देख लीजिए मैंने, क्योंकि अगर आपको ऐसे कोई स्प्रेड की पोजीशंस बनानी हो तो आपको पहले पोजीशन को ऐड करना है। अब आपने इक्कीस नौ सौ को ऐड करना है, वो मैंने कर, करा वही है, पर पहले मैंने बाई की पोजीशन बना दी, सेल की पोजीशन मैंने बाद में बनाई ताकि मेरा मार्जिन कम लगे।
चौंतीस पर पहले आपसे चौंतीस मांगेगा, फिर उसके बाद पच्चीस हजार रुपए में आपका काम हो जाएगा। कहने का भाव सिर्फ इतना है कि वहां पर as a naked put writer या as a covered call writer जो आपका काम डेढ़ लाख रुपए में हो रहा था वो काम आपका पच्चीस हजार में होगा। वो आपकी डेढ़ लाख रुपए में एक पोजीशन बनेगी, यहां पर आपकी पांच पोजीशंस बनेंगी। आप पहले तो पांच पोजीशंस बनेंगी, फिर उसके बाद पांचों की पांचों पोजीशन आपकी हेज्ड होंगी। उसके बाद अगर बाजार ऊपर रहा तो आपको यहां पर पांच पोजीशंस का प्रॉफिट है और वहां पर आप उसको वीजा भी कभी करके देख लीजिएगा जब आपको मौका मिले। कि थॉट इंपॉर्टेंट ऐसे है कि वहां पर डेढ़ डेढ़ लाख रुपया लगा करके भी आप एक नेकेड पुट को ही राइट कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे इससे ज्यादा, नेकेड पुट ही राइट हो रही है। तो अगर नेकेड पुट राइट करने का इतना ही शौक है तो फिर वहां पर पहले फ्यूचर को खरीद करके कॉल को क्यों बेचते हो? बाजार में जाकर के जो आपको अच्छा लगे। अगर अब यहां पर सुनो कि नेकेड राइट पुट करने का इतना शौक हो ना तो कम से कम फिर आउट ऑफ द मनी चले जाना कि बाजार अगर बाईस हजार है तो इक्कीस हजार पांच सौ चले जाना या इक्कीस हजार चले जाना, मतलब पांच सात सौ हजार पॉइंट प्रोवाइडेड अगर नेकेड पुट राइट करने का मन हो तो, कि जी नेकेड पुट राइट करके ही रोटी खानी है तो फिर आउट ऑफ द मनी की पुट को राइट कर लेना होगी। वो नेकेड पुट भी वहां पर भी मार्जिन लाख रुपए के आसपास लगेगा जो हमने यहां पर देखने की कोशिश करी। ये देखो, और मुझे पता है आपको ये वीडियो शायद तीन चार बार देखना पड़ेगा, उसके बाद ही शायद बात बन पाएगी। पर एक बार अगर ये बात बन गई तो उसके बाद जीवन में किसी के ट्रैप में नहीं आओगे। एक हजार पॉइंट अगर मैं आउट ऑफ द मनी चला जाऊं, मेरे को बीस पॉइंट मिलते हैं। बीस पॉइंट का मतलब है मुझे हजार रुपए मिलते हैं। हजार रुपए पिचहत्तर हजार रुपए मेरा मार्जिन लगता है और मुझे हजार रुपए का बेनिफिट होता है। पर यह कहना यह चाहता है कि आज अगर बाजार बाईस हजार नब्बे पर है और मैं हजार point out of the money हूं तो हजार पॉइंट ये नब्बे पॉइंट एक और बीस पॉइंट का मेरा प्रीमियम, तो इसका ब्रेक इवन देख लो, पिछहत्तर हजार रुपए मार्जिन लगेगा, इसका ब्रेक इवन छियानवे प्रतिशत इसकी प्रोबेबिलिटी होगी। चार्ट फिर वैसे का वैसा बनेगा कि अगर बाजार बीस हजार नौ सौ बयासी से निकला, बीस हजार नौ सौ बयासी के नीचे अगर बाजार चला गया ना तो हर पॉइंट के साथ आपका पचास रुपए का लॉस है। भाव सिर्फ इतना है कि नेकेड पुट राइटर बनने का ही मन अगर कर जाए ना तो देखो जो उसमें मैंने क्या बताया आपको, अगर ऑप्शंस को आपको राइट करना होता है तो राइट आप वही करते हो जो आउट ऑफ द मनी होती है और नियर एक्सपायरी होती है। हालांकि अभी मैंने ग्रीक्स के ऊपर में अपनी तरफ से डिटेल इंफॉर्मेशन आपको शेयर नहीं करी है, ये आप मान लीजिए कि रामबाण तुक्का है कि Covered call ही करनी हो ना तो कम से कम नेकेड पुट राइट करने के बारे में विचार, विचार कर लेना, और जो नेकेड पुट को राइट करना हो ना तो वो कम से कम near expiry out of the money. Near expiry का मतलब है कि अभी मैं फरवरी में बैठा हूं, लास्ट हफ्ते पर बैठा हूं, तो मैंने फरवरी एक्सपायरी में राइट कर दूंगा। आउट ऑफ द मनी का मतलब है बाजार बाईस हजार सौ पर है तो मैं इक्कीस हजार की कम से कम हजार point out of the money की पुट को राइट कर दूंगा। रिजल्ट आपके सामने है।
मिलेगा हजार रुपया ही, लगेगा पिछहत्तर हजार ही, पर सक्सेस की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि आपने क्या करा है, आप आउट ऑफ द मनी चले गए हो और हजार point out of the money चले गए हो और एक्सपायरी में कोई बहुत ज्यादा समय नहीं है। पर एक बात याद रखना, इस पूरी दुनिया में कोई भी एक इंसान आपको ऐसा नहीं है जो ये सुबह उठ करके बता दे कि बाजार फरवरी की एक्सपायरी तक हजार पॉइंट नहीं टूटेगा, क्योंकि क्या पता आपको कल सुबह जीवन में क्या होने वाला है। अगर पता चल जाए तो फिर तो भगवान ना हो जाए हम लोग। कहने का भाव इतना कि ये जो हम अननेसेसरी जिसको कहते हैं ना, मैं अभी थोड़ी देर पहले विचार कर रहा था, आपके साथ एक शब्द शेयर करता हूं। हम क्या करते हैं, हम Covered call राइटर जो बनते हैं ना, Covered call राइटर बन करके ना, मेरी अपनी समझ कहती है, देखिए Covered call राइटर के पीछे दो कहानियां घूम रही हैं। पहले वो लोग हैं जिन लोगों के पास अपनी होल्डिंग पड़ी हुई है, उस होल्डिंग के ऊपर वो अपना छोटा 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 कुछ उनकी होल्डिंग पड़ी हुई है, पर वो उन्हें समझ नहीं आ रहा क्या करें। वो होल्डिंग इकट्ठी कर करके बैठे हुए हैं। अब होल्डिंग के बाद जी उन्होंने उसके ऊपर एक कॉल्स को राइट करना शुरू कर दिया। वो सीधा सीधा फॉर्मूला कर रहे हैं, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट दूर की weekly expiry out of the money calls को राइट करते हैं, छोटा छोटा प्रीमियम उनको मिलता रहता है, उस प्रीमियम से वो रोटी खाते रहते हैं, पहला। पर यह जनता कम है। दूसरे जो बाजार में कई लोग घूम रहे हैं ना, जो आज इस खेल में आना चाहते हैं और ये कह रहे हैं कि मैं तो धीरे धीरे निफ्टी बीस में अपनी पोजीशन बनाऊंगा, साल दो साल तीन साल में थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा करूंगा, अपने पोर्टफोलियो को एक जगह पर ले जाऊंगा और उसके बाद Covered call राइट करूंगा और उसके बाद मैं रेंटल इनकम निकालूंगा। ये जो उन्हें गलत सपना दिखाया जा रहा है ना, तो मेरी ये कोशिश ये थी कि इससे पहले आप सो जाओ और सपना देखो। तो मैंने कहा भाई उठ करके बैठो, वो सपना टूटा हुआ ही है तुम्हारा, कुछ नहीं। अगर इतना ही चक्कर करना है कि भाई साहब पहले आपको ये भी मान लो कि आपको डेढ़ लाख रुपए तक का इंतजाम करना है कि फ्यूचर को फ्यूचर को खरीदोगे, फिर out of the money call को राइट करोगे, जो हमने कोशिश करी एक निफ्टी से बनाने की, तो मैं कह रहा हूं कि भाई डेढ़ लाख तक भी क्यों कोशिश कर रहे हो, पच्चीस हजार रुपए में आप एक बुल पुट स्प्रेड ही तो बनाना था, और क्या करना था। हमने क्या करा, मैंने एटीएम को राइट कर दिया पुट को और तुरंत उसके नीचे out of the money put को बाय कर दिया, ये बुल पुट स्प्रेड बन गया, या आप इसको कह लो ये क्रेडिट पुट स्प्रेड बन गया। इसका भी थॉट प्रोसेस वही है कि पहले मैंने पुट को राइट कर दिया जो आपके Covered call के बराबर है, और पुट को राइट करके मैंने अपनी पोजीशन को पचास पॉइंट सौ पॉइंट जितना मेरे को लगा मैंने उतने से हेज कर दिया, तुरंत उसके नीचे की एक पुट खरीद दी और आराम से बैठ गया। अब मुझे पता है दो चीजें होंगी, बाजार अगर ऊपर रहा तो मुझे प्रॉफिट आ जाएगा, गलती से बाजार अगर नीचे की तरफ निकला तो कम से कम सर मेरे बर्तन नहीं बिकने, क्योंकि नीचे भाई मेरी एक पुट बैठी हुई है। एक और लास्ट चीज सुन लो, उसके बाद Covered call writing के ऊपर मेरे पास बातें बहुत हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, कोई नई चीजें मिलेंगी तो बताता रहूंगा, सिर्फ एक चीज बताता हूं, वो कर लो, बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि सेफ रहोगे। दो मिनट और बात सुन लो सिर्फ। आप Covered call राइटर हो और आपके पास एक इंडेक्स पर बात कर लेते हैं एक मिनट के लिए कि बाईस हजार के ऊपर आपके पास फ्यूचर में होल्डिंग है और आपने सोचा चलो मैं काम करता हूं, मैं मार्च की लो, मार्च की एक्सपायरी पे आते हैं, Out of the money call को मैं राइट करूंगा। बाईस हजार के ऊपर है, आपने कहा पांच सौ पॉइंट दूर जाऊंगा और पांच सौ पॉइंट बाईस पांच सौ, मैं पांच सौ पॉइंट दूर जाऊंगा। वहां पर मुझे, मुझे मेरे, हालांकि यहां पर अभी ये है, ये कोई दो सौ नब्बे, इसको मैं तीन सौ मान लेता हूं कि मैं तीन सौ पॉइंट कैप्चर करूंगा। मैंने पांच सौ पॉइंट दूर जाना है, मेरे पास फ्यूचर की होल्डिंग है, मैंने मार्च का फ्यूचर खरीदा है, पोजीशन बना लेते हैं, ये देख लो, पता नहीं आप उसमें कहां तक, ये देखो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ये लास्ट थॉट है, इसके बाद और बोरियत नहीं है इसमें, मेरी तरफ से तो नहीं है। फ्यूचर को लॉन्ग कर दिया मैंने, उसके बाद निफ्टी मैंने बाईस पाँच सौ की कॉल, मार्च की मैंने बाईस पाँच सौ की out of the money call को मैंने राइट कर दिया। Covered call बना रहा हूं अभी मैं आपके लिए, डेढ़ लाख का मार्जिन लगा, कट कटाकर एक, एक तैंतीस, एक चौंतीस आपका नेट नेट लगा। फोटो देख लो पहले, पे ऑफ डायग्राम, ठीक है जी, समझ गए, पे ऑफ डायग्राम सेम है। ऊपर की तरफ प्रॉफिट कैप, ऊपर की तरफ तो जो है प्रॉफिट वो हमारा प्रीमियम का, और अगर बाजार ऊपर की तरफ गया वो है, और नीचे की तरफ हमारी पोजीशन ओपन है क्योंकि हम एक नेकेड पुट खरीदे बैठे हैं। अब इसके बाद क्या करो, अगर ये पोजीशन Covered callwriting करके ही मानोगे, मेरी कोई बात समझने को तैयार नहीं हो, जितना मैंने बोला वो सब कुछ ऊपर से निकला, दोबारा नहीं समझना चाहते तो सिर्फ एक काम कर लेना जीवन में, वो वैसे भी आप लोगों के बहुत काम आएगा कि अगर आप किसी भी तरह के कोई पोर्टफोलियोज बना करके बैठे हो, कैश में होल्डिंग लेकर के बैठे हो, बस अपने आप को बिल्कुल ऐसे करके बैठे हो कि जैसे जैसे पैसे कमाते जाते हो वैसे वैसे म्यूचुअल फंड में खरीदते रहते हो या स्टॉक्स खरीदते रहते हो या कोई होल्डिंग्स बनाते रहते हो, तो सिर्फ एक काम करो, वो काम क्या है वो सुन लो। बाजार बाईस हजार पर है, बाईस हजार पॉइंट पर है, इससे आप अभी फरवरी एंड पर बैठे हो, मार्च एंड आओ, दस परसेंट नीचे जाओ, बाईस हजार है, दस परसेंट बीस हजार मान लूं, बीस हजार पर आ गए, बाईस हजार पर बाजार है, दस परसेंट नीचे है, मैं मार्च एक्सपायरी की बात कर रहा हूं, मार्च एक्सपायरी की out of the money put तेईस रुपए की है, इसको इजी कैलकुलेशन के लिए मैं पच्चीस मान लेता हूं, साढ़े बारह सौ रुपए की पुट है सर सिर्फ एक, ठीक है, साढ़े बारह सौ रुपए की पुट है ना, एक साढ़े बारह सौ रुपए की इंश्योरेंस करवाने के बारे में सोचो क्या होगा। अब ठंडे दिमाग से सुनो, आपने क्या करा, आपने मार्च एक्सपायरी तक का एक बीस हजार, बीस हजार पॉइंट का आपने एक पुट खरीद लिया, पार मतलब आपने कहा दिए तुझे साढ़े बारह सौ रुपए, कोई परेशानी नहीं है, लेके जा साढ़े बारह सौ रुपए। अब फर्ज करो बाजार टूटा, किसी भी कारण से टूटा, आंधी तूफान आ गया, कुछ बम गिर गए, कुछ, कुछ किसी तरह का कोई चक्कर पड़ गया और बाजार टूटा। बाजार अगर टूटेगा, समझ करके देखो क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, बाजार अगर टूटेगा तो आपके पास कम से कम दस परसेंट मतलब दो हजार पॉइंट तक का आपने ऊपर, ऊपर का कुछ अपने एक अपनी तरफ से एक बफर लेकर के छोड़ दिया कि बाजार दो हजार पॉइंट तक का आपने कहा कि आंधी तूफान आ गया और बाजार टूट गया, वो 2000 पॉइंट टूट गया बाजार, 10% बाजार में गिरावट आ गई किसी भी कारण से, और आपके पास मार्च एक्सपायरी तक का समय है, तो मार्च एक्सपायरी तक की आपने 20,000 की एक पुट खरीद करके अपने पास में रखी हुई है जिसकी कीमत हजार बारह सौ रुपए है। पहली चीज। एक और काम कर सकते हो, इसको खरीद करके छोड़ दो। ये किसी भी दिन आपको बता रहा हूं, किसी भी दिन अपना इतना मोटा हक अदा कर देगी ना, आप कहोगे कि मतलब यार 1200 रुपए तो कुछ भी नहीं थे यार। ये आपके शायद बहुत सारे जो, जो पोर्टफोलियो में दुनिया जान के स्टॉक्स पड़े हुए हैं, या जो आप Covered call writing के विचार करते हो, या जो आप नेकेड कॉल्स खरीदते रहते हो, या आप फ्यूचर में naked positions long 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 position बनाते रहते हो ना, जिसको ओवर कॉन्फिडेंस बायस कहते हैं कि जी बाजार ऊपर है और सब कुछ ऊपर है और चाहे कुछ हो जाए बाजार ऊपर है, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो धीरे धीरे करके माल खरीदेंगे और अपना पोर्टफोलियो बनाएंगे, हमें किसी से डर नहीं लगता। तो भैया नहीं डर लगता, बहुत अच्छी बात है, पर बुरे वक्त का पता नहीं है। बुरे वक्त का इलाज ये है कि पूरी कोशिश करो कि कम से कम महीना दो महीना, अभी तो मार्च है, मैं एक काम और करूंगा, आपको एक सजेशन दूं, तो मार्च की जगह पे अप्रैल पे जाओ, 25 अप्रैल जाओ। यहां पर ना एक्चुअली में चक्कर ये पड़ता है, अब ये 50 पॉइंट अप्रैल की 20,000 की, अप्रैल समझ रहे हो, अभी फरवरी का आखिरी हफ्ता पड़ा है, मार्च का पूरा महीना, अप्रैल का पूरा महीना, आपने अपने आप को अप्रैल तक के लिए कि अप्रैल तक कभी भी बाजार अगर 10% मतलब 2000 पॉइंट टूट गया ना, किसी भी कारण से टूट गया, तो आपने 50 पॉइंट के हिसाब से 2500 रुपए का एक इंश्योरेंस खरीदा हुआ है। पहली चीज। अब इसका करना क्या है, पहली चीज तो भगवान से प्रार्थना करनी है हम सबने कि बाजार ना टूटे, बहुत बढ़िया। बाजार टूटा तो याद रखना कि जितना आपका बाजार टूटे में लॉस होगा ना, उतना आपकी पुट में आपको प्रॉफिट आ जाएगा। दूसरी चीज, अब फर्ज करो कि फरवरी का पूरा महीना निकल गया, मार्च का पूरा निकल गया और बाजार नहीं टूटा, और आपकी ये पुट जो है ये 50 वाली पुट रह गई 25 रुपए की, मतलब ये अपनी आउट ऑफ the money है, तो ये वैल्यू तो टूटेगी इसकी, क्योंकि सारा का सारा इसके अंदर में थीटा है। 50 वाली पुट जो होगी उसकी कीमत रह जाएगी 25, आपको 1000 रुपए का लॉस आएगा, पर ये लॉस आपका नलीफाई होगा। पूछो कैसे, क्योंकि बाजार अगर नहीं टूटेगा पूरे मार्च में तो हजार क्या आपका पोर्टफोलियो भाई साहब हजारों रुपए में आपको प्रॉफिट देगा, तो यहां पर आप 1000 रुपए का लॉस बर्दाश्त कर लेना। अब क्या करना, मार्च के एंड में ये 1200 रुपए के लॉस को बर्दाश्त करके इस पोजीशन को क्लोज कर देना, और मार्च के एंड में अप्रैल और मई एंड की जितने पर बाजार चल रहा हो ना, बाजार मार्च के एंड पे, तो मई एंड 2 महीना दूर जाना, 10% दूर आउट ऑफ the money की एक पुट और खरीद लेना। कहना सिर्फ यही है कि हजार बारह सौ रुपए में इंश्योरेंस महीने भर का आपका हो गया। ये थॉट अपने अंदर दिमाग में डालना शुरू करो। ये अगर आपके पास में आपने एक इंश्योरेंस खरीदना शुरू कर लिया ना, तो उसके बाद तो भाई साहब आप डिलीवरीज खरीदो, स्विंग ट्रेडिंग करो, Covered call writing करो, जो नेकेड कॉले खरीदो, जो आपको अच्छा लगता है वो करो। होगा क्या, आप इसको एक दूसरे तरीके से समझो, सर्कस के तरीके से समझो। सर्कस में देखा है ट्रैम्पोलिन नाम की एक चीज होती है, या, या पता नहीं, वो ऊपर वो स्विंग की तरह से लोग होते हैं, वो जोकर्स होते हैं, और वो, वो जंप करके इधर से उधर इधर से उधर करने की कोशिश करते हैं, जिगजैग करते हैं, पर नीचे उनके एक नेट लगा होता है बहुत बड़ा।
ये नेट है, ये बारह सौ रुपए का ना आपके नेट है। ऊपर जो मर्जी करते फिरो, जो मर्जी करो ऊपर, इसी उम्मीद में ही हो ना, Covered call राइट कर रहे हो, पोजीशंस बना रहे हो, फ्यूचर में लॉन्ग कर रहे हो, डिलीवरीज ले रहे हो, स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, इसीलिए कर रहे हो ना कि बाजार नहीं गिरेगा। पर नीचे नेट लगा एक कि गलती से अगर ऊपर हाथ छूटा और जमीन पर आए तो कम से कम बॉडी इंजरी नहीं होगी, इमोशनल टर्मोइल नहीं होगा, सेफ रहोगे, नेट पर गिरोगे। और नेट की कीमत मात्र जो है महीने भर की, वो आप कैलकुलेट करके देख लेना, जितना आपको ठीक लगे, कभी लगे, जो आपको ठीक लगे वो आप कर लेना। समझ मेरी ये कहती है कि एक लास्ट चीज और, इस चीज की मुझे धेले भर की अकल है, कार खरीदने से पहले इंश्योरेंस खरीदा जाता है, ये बात याद रखना। शोरूम चले जाओ नई कार खरीदने के लिए, आपको कार वो अपनी दुकान से बाहर नहीं निकालने देंगे जब तक उसका बीमा नहीं कटेगा। बीमा पहले आता है, कार बाद में आती है। उसी तरह से यहां पर हम पोर्टफोलियो बनाते हैं पर बीमा नहीं कराते। सोचना शुरू करो, जो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं पिछले आधे घंटे से चीख चीख के आपको बता रहा हूं, वो सिर्फ इसलिए कि पहले बीमा खरीदो। बीमा खरीदने का सबसे बढ़िया तरीका, आज मार्च में बैठे हो ना, दो महीना दूर चले जाओ, दस परसेंट दूर चले जाओ, आउट ऑफ द मनी चले जाओ। ये देखो ना आपके सामने है ना, ये अप्रैल एक्सपायरी है ना, बीस हजार पॉइंट पर हो ना, आज बाईस हजार पर बैठे हो ना, बीस हजार मतलब दो हजार मतलब दस परसेंट, आप दस परसेंट दूर का एक पुट खरीदो, खरीदो पुट पच्चीस सौ रुपए, सुहा करो पच्चीस सौ रुपए नहीं होंगे सुहा, आपको बता रहा हूं, पच्चीस सौ रुपए का आपका बीमा कट गया दो महीने का। अब आओ बाजार में, अब कोई चिंता नहीं, अब आराम से बैठ करके अपनी पोजीशन जो आपको अच्छा लगे, जो स्ट्रेटेजी अच्छी लगे। अगर ये कर रखा है ना कि दस दस परसेंट दूर के पुट आप अपनी पोजीशंस को आपने हेज कर रखा है, मतलब दस परसेंट दूर का ही सही आपने पुट खरीद रखी है, Covered call में कोई परेशानी नहीं है। फिर, फिर Covered call में कहां परेशानी है? वो, वो उसके अंदर Covered call का वही, वही तरीके से चला ना, फिर वही बात बने मैंने करी आपके साथ में कि बाईस हजार रुपए के ऊपर आज एक आप फ्यूचर को खरीदते हो और out of the money call को राइट करते हो। परेशानी तो तब होती है ना जब बाजार पांच सात सौ पॉइंट टूटता है, तो आपकी जो Covered call है वो आपको क्या जितना प्रीमियम है उतना ही बचाती है ना। वहां तो आपको सौ पॉइंट अगर फर्ज करो बाईस हजार के ऊपर बाजार है और आपने तेईस हजार की एक out of the money call को राइट करके सौ रुपए कैप्चर कर लिए, तो आपका इंश्योरेंस सिर्फ सौ पॉइंट तक ही है, मतलब इक्कीस नौ सौ तक है। पर फर्ज करो बाजार कल सुबह उठ करके हजार पॉइंट टूट गया, तो हजार पॉइंट टूट गया तो आपको घबराहट किस बात की है? सौ पॉइंट तो आपको कॉल में बेनिफिट होगा, पर जो हजार पॉइंट होंगे ना, ये वाली जो आपकी बीस हजार की पुट होगी ना, ये कम से कम सात आठ सौ पॉइंट चल गई होगी तब तक। इसके बाद भी अगर समझ ना आया हो ना किसी को तो कमेंट जरूर लिख देना। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, सब ठीक ठाक रहा तो फिर बातचीत होगी। और एक बार ये बताने की जरूर कोशिश करना कि जो कंटेंट मैंने आपको अपनी तरफ से आज शेयर किया है, क्या इसके बारे में कहीं आपने पहले सुना है?
कभी विचार किया है? कभी किसी वीडियो में देखा है? क्या कभी किसी ने आपको इस पर्टिकुलर डायनामिक पर या इस पर्टिकुलर ऐसे डायमेंशन पर बताने की कोशिश की है? तो भी बताना, नहीं की है तो भी बताना, कंटेंट आपको कैसा लगा तो भी बताना, अपने सुझाव ज़रूर देना, और आपको मेरी बात समझ आ, आ रही है या नहीं आ रही वो भी ज़रूर बताना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अपना ख्याल रखना, अपने हेल्थ का, करियर का, फैमिली का, फ्रेंड्स का। इंपॉर्टेंट दो चीज़ें हैं, सबसे पहले हेल्थ और उसके बाद करियर, पैसा। दो चीज़ें ठीक रहेंगी, मोटा मोटा विश्वास जानो, गाड़ी चल जाती है। हेल्थ ठीक होगी, काम कर पाएंगे, काम ठीक होगा, कुछ पैसा बना पाएंगे, पैसा बर्बाद नहीं करेंगे, आगे बढ़ पाएंगे, तो उसके बाद तो फिर समाज और रिश्तेदारियां इन दोनों चीज़ों के पीछे पीछे आ जाती हैं। ऐसा मेरा थोड़ा सा एक्सपीरियंस है। आप लोगों के क्या एक्सपीरियंस है, शेयर करना चाहो कमेंट जरूर करो। ख्याल रखो, सब ठीक ठाक रहा तो फिर मिलेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक, एक चीज़ और बताना, ये जो Options Mastery लर्निंग सीरीज हमने शुरू करी हुई है, क्या ये सच में कोई हेल्प कर रही है, ये जरूर बताना। Meanwhile, please take care, bye bye and have a absolutely and great day ahead. See you sometime very soon. Bye.